जय हिंद दोस्तों। डोमेस्टिक सिलेंडर जो घरों में यूज होता है उसका रेट इतना ज़्यादा बढ़ा हुआ है कि आम जनता का बोलना है कि इसका सबसे ज़्यादा बोझ गरीब आदमी के जेब पे पड़ रहा है। सरकार का बोलना है कि हम इतनी subsidy प्रोवाइड करते हैं कि सरकार और subsidy झेलने में सक्षम नहीं है। तो कुछ डाटा और फैक्ट्स के थ्रू जाने की कोशिश करेंगे कि सरकार अभी कितना subsidy दे रही है, पहले कितनी subsidy चल रही थी और subsidy की और कौन सी SCHEME, कितनी SCHEME सरकार अभी प्रेजेंट में चला रही है। तो अभी भारत सरकार डोमेस्टिक सिलेंडर के यूज़ के लिए तीन तरीके की subsidy SCHEME चल रही है, जिसमें है पहला direct benefit transfer. Direct benefit transfer का मतलब जो आम कंज्यूमर जो यूज़ करता है उसके कंजम्पशन में जो भी subsidy सरकार देती है उसके अकाउंट में, उसको बोलते हैं डोमेस्टिक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। दूसरी SCHEME चलती है प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA, जिसमें भारत सरकार ने free of cost gas connection महिला के नाम पर प्रोवाइड किया था, लेकिन जो सिलेंडर की रिफिलिंग है वो आपको मार्केट रेट से लेना है और बाकी जो बीच का जो subsidy बिल है जो एक आम आदमी को मिलता है dbt के थ्रू, वैसा ही प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA में मिलेगा। तीसरी SCHEME भारत सरकार ने चलाई थी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। जब कोरोना के समय लॉकडाउन हुआ था तो मजदूरों के पलायन और इनकम डिस्ट्रेस को लेकर के तीन महीने तक LPG की रिफिलिंग का चार्जेस सरकार ने खुद बियर किया था। तो ये तीन subsidy SCHEME भारत सरकार चलाती है, एक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। अब देखते हैं कि सरकार को कितना बर्डन होता है। तो सरकार का जो subsidy बिल था 2017-18 का, वो तेईस हज़ार चार सौ चौंसठ करोड़ था। 2018-19 में ये बिल था सैंतीस हज़ार दो सौ नौ करोड़। ये उस समय का ये बिल है जब भारत सरकार ने UJJAWALA YOJANA जो है चालू किया था। तो उस समय उस समय जो UJJAWALA YOJANA चालू किया था, फ्री गैस कनेक्शन कनेक्शन के चलते subsidy का बिल ज़्यादा आया था। जैसे जैसे जो है प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA का टारगेट पूरा होता गया, वो subsidy बिल जो है धीरे धीरे कम होता गया। तो इस योजना का टारगेट ये था कि पाँच करोड़ हाउस होल्ड को महिला के नाम पे फ्री गैस कनेक्शन देना है 2020 मार्च तक। लेकिन सितंबर 2019 तक आठ करोड़ लोगों को फ्री गैस कनेक्शन प्रोवाइड कर देने के बाद टारगेट से पहले ही इस SCHEME को बंद कर दिया गया है। सात महीना पहले ही इस SCHEME को भारत सरकार ने बंद कर दिया, क्योंकि टारगेट भी पूरा हो गया और इसमें कोई बेनिफिशियरी रह नहीं गए थे। तो धीरे धीरे जो है इस कॉलम में जो है subsidy का बिल छिहत्तर करोड़ होके लास्ट में 2021-22 में जो बिल है वो लगभग नील हो गया। dbt जो होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, उसमें आम कंज्यूमर को, जो गरीबी रेखा से ऊपर के कंज्यूमर हैं, अगर वो अपनी subsidy को नहीं त्यागते हैं तो उनको भारत सरकार एक सिलेंडर पे मार्केट रेट पे फिलिंग करने के बाद कुछ पैसा जो है subsidy के रूप में उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र करता है। तो उसका बिल जो है एक समय बीस हज़ार करोड़ से लेकर के इकतीस हज़ार करोड़ होते हुए 2021-22 में जो है दो सौ बयालीस करोड़ सरकार ने दिया है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जो है कोरोना के समय चालू हुआ था, लॉकडाउन के चलते चालू हुआ था, वो 2020-21 के बाद से उसमें कोई भी फंड एलोकेट नहीं किया गया है भारत सरकार के द्वारा।
तो ये rti के थ्रू जो जारी रिपोर्ट है उसमें बताया गया है कि subsidy का जो LPG subsidy का बिल है 2021-22 का वो 242 करोड़ रुपए है। उस आंकड़े से अगर कंपेयर करेंगे तो केवल 242 करोड़ रुपए जो सरकार ने subsidy दिया वो केवल 0.6% बनता है, पहला चीज़। अब दूसरा दूसरा कंक्लूजन निकालने के लिए इस चार्ट पे आते हैं। इसमें जो है प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA और DIRECT BENEFIT TRANSFER के थ्रू जो भी सिलेंडर का रेट था उसका कंपैरिजन किया गया है। तो एक समय जो सिलेंडर का रेट था प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA का 2015 से लेकर के 2022 तक का आंकड़ा दिया हुआ है। जो न्यू दिल्ली में जो सिलेंडर 2020 में पाँच सौ इक्कीस रुपये का मिल रहा था वो सिलेंडर अभी मार्केट रेट पे एक हज़ार तिरपन रुपये का मिल रहा है। मतलब लगभग दो से ढाई सालों में सिलेंडर का रेट डबल हो गया है। लेकिन subsidy जो है धीरे धीरे जो है दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ रुपये जो subsidy एक सिलेंडर पर मिलती थी घट के उनसठ रुपये तक अभी अकाउंट में ट्रांसफ़र करती है भारत सरकार। दूसरा चार्ट ये शो करता है कि दो से तीन सालों में किस तरीके से LPG का सिलेंडर जस्ट डबल हो गया है। जो LPG का सिलेंडर दिल्ली में दो साल पहले पाँच सौ इक्यासी रुपये का था वो सिलेंडर अभी एक हज़ार तिरपन रुपये का पड़ रहा है। ऑलरेडी जो है प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA की SCHEME बंद कर दी गई है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना बंद कर दी गई है। जो भी ट्रांसफ़र होता है DIRECT BENEFIT TRANSFER के थ्रू अकाउंट में जाता है, वही अभी सरकार की subsidy का बिल है। भारत सरकार आठ करोड़ कनेक्शन दे चुकी है प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA के अंतर्गत। जो कनेक्शन हुआ, जो भी कनेक्शन दिया गया है प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA के तहत, उस अगर अगर लोग हंड्रेड परसेंट अपने LPG CYLINDER को रिफिल करते हैं तो सरकार का subsidy का बिल का आंकड़ा भी बहुत ज़्यादा होता है। जो भी सिलेंडर फिलिंग हो रहा है उसकी subsidy भारत सरकार तो डेफिनेटली जो है अकाउंट में ट्रांसफ़र करती ही है, चाहे वो बीस रुपये हो चाहे पचास रुपये हो। 2021 का आंकड़ा है कि भारत में उनतीस करोड़ गैस कनेक्शन थे, जिसमें आठ करोड़ प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA के तहत कनेक्शन थे। अगर ये लोग subsidy सभी अगर सब्सिडाइज सिलेंडर लें तो वो बिल बहुत ज़्यादा आएगा, लेकिन जो subsidy बिल है उसके तहत यही कंक्लूजन विड्रॉ कर सकता है कि केवल प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA के तहत पाँच परसेंट लोग ही साल भर में एक सिलेंडर फिलिंग करते हैं। केवल और केवल पाँच परसेंट लोग ही साल भर में एक सिलेंडर फिलिंग करते हैं। रिमेनिंग जो है फिर से ट्रेडिशनल जो फ्यूल था, चाहे लकड़ी हो, गोबर के कंडे हो, चाहे और भी जो ट्रेडिशनल फ्यूल जो है ग्रामीण क्षेत्रों में यूज होता था, उस पर शिफ्ट कर गए हैं। जब ये rti के थ्रू खुलासा हुआ है तब सरकार ने आनन फानन में अपनी ही योजना प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA के फेलियर होने के डर से अभी डिक्लेयर किया है। कब? जून 2022 में। जून 2022 में सरकार ने डिक्लेयर किया है कि अब वो जो है प्रधानमंत्री UJJAWALA YOJANA के तहत जो भी सिलेंडर है उस पर दो सौ रुपये एक सिलेंडर पे subsidy प्रोवाइड करेगी।
तो ये डाटा फैक्ट्स ये का डिस्कशन करने का मेरा ये मतलब है कि अल्टीमेटली जो है भारत सरकार ने subsidy जो है एक आम आदमी को देना बिल्कुल ही बंद कर दिया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने मानसून सेशन में ये डिक्लेयर किया है कि उन्होंने पेट्रोल, डीजल और नेचुरल गैस पे कोई भी subsidy पिछले साल नहीं दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि एक्चुअल जो है इस रेट हाइक का मार सरकार पे है कि आम जनता पर है। धन्यवाद दोस्तों।